Hello everyone, this is Aditya Verma. I welcome you all to Eclipse classes. As we are studying digestion of food, in this lecture we will study about digestion in stomach. Okay, last lecture में हमने देखा था digestion in mouth और हमने देखा था माउथ के अंदर थर्टी परसेंट स्टार्च का digestion हो जाता है और जो हमारा फूड है बोलस के फॉर्म में पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट के थ्रू stomach में आ जाता है। ओके, अभी हम देखेंगे digestion in stomach. This is the stomach. Okay, food हमारा आ चुका है in the form of bolus stomach में। और ये जो क्या है, ये जो लेयर है हमारा, इसको हम जूम करके देखेंगे। ओके, तो आउटर मोस्ट जो लेयर है stomach का, this is the serosa, और सिरोसा के अंदर मस्कुलरिस लेयर प्रेजेंट होता है जो कि तीन लेयर में डिवाइडेड होता है, outer longitudinal, then middle circular and inner oblique. And inside this muscularis submucosa layer present होता है। ओके, और सब म्यूकोसा के अंदर म्यूकोसा लेयर प्रेजेंट होता है और ये म्यूकोसा हमारा इनर मोस्ट लेयर होता है और ये हमारा stomach का ल्यूमेन है। ओके, तो जो इनर मोस्ट लेयर म्यूकोसा होता है हमारा, म्यूकोसा में हमारा गैस्ट्रिक ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक बात। और ये गैस्ट्रिक ग्लैंड्स में थ्री मेजर टाइप्स के सेल्स प्रेजेंट होते हैं, जो कि पहला क्या है म्यूकस नेक सेल्स, सेकंड क्या है पेप्टिक और चिप सेल्स, थर्ड क्या है पेराइटल और ऑक्सेंटिक सेल्स। ठीक है, ये है हमारा म्यूकस नेक सेल, ये है हमारा पेप्टिक और चिप सेल, और ये है हमारा पेराइटल और ऑक्सेंटिक सेल्स। ठीक है, जो ये हमारा म्यूकस नेक सेल्स है इसमें म्यूकस का सिक्रीशन करता है ये, और ये जो पेप्टिक और चिप सेल्स है ये प्रो एंजाइम्स का सिक्रीशन करता है। This is important. Okay, prorenin pro enzymes का सिक्रीशन करता है जो कि क्या है हमारा पेप्सिनोजेन एंड प्रोरेनिन। ठीक है, और ये पेराइटल और ऑक्सेंटिक सेल्स किसका सिक्रीशन करता है, H C L and intrinsic factors का। Okay, this is also important. और ये जो इंट्रेंसिक फैक्टर होता है ये विटामिन बी ट्वेल्व का absorption के लिए इसेंशियल होता है। ओके, और एक यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट लाइन है कि हमारा जो गैस्ट्रिक ग्लैंड है इसमें स्मॉल अमाउंट में लाइपेज का भी सिक्रेशन होता है। ओके, याद रहेगा, लाइपेज का भी सिक्रेशन कराता है stomach, लेकिन स्मॉल इंटेस्ट स्मॉल अमाउंट में। ओके, फूड हमारा आ चुका है stomach में। stomach में क्या होगा, फूड का four to five hour store होगा। ठीक है, और इस टाइम के दौरान क्या होगा कि फूड का एसिडिक गैस्ट्रिक जूस के साथ थ्रोली मिक्स किया जाएगा। ओके, और ये मिक्स होगा कैसे? मस्कुलर वॉल जो है इसमें चरिंग मूवमेंट्स होंगे, चरिंग मूवमेंट्स होंगे मस्कुलर वॉल में, उसी से हमारा फूड क्या होगा, एसिडिक गैस्ट्रिक जूस से थ्रोली मिक्स होगा। और ये जो फूड है हमारा एसिडिक गैस्ट्रिक जूस के साथ मिक्स होने के बाद क्या कहलाता है, काइम कहलाता है। दिस इज इम्पोर्टेंट, याद होना चाहिए कि फूड जो है हमारा stomach में, में गैस्ट्रिक जूस के साथ मिक्स हो जाने के बाद काइम कहलाता है। ओके, तो ये जो हमारा प्रो एंजाइम पेप्सिनोजेन है, ओके, जो किससे सिक्रीट हुआ है हमारा पेप्टिक और चिप सेल से। Okay, this is a peptic और चिप सेल किसका सिक्रेशन किया है, पेप्सिनोजेन का। ओके, तो चिप सेल से हमारा पेप्सिनोजेन का सिक्रेशन हुआ है। तो ये क्या होगा, ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है पेराइटल सेल से सिक्रीट हुआ है, इससे मिलने के बाद ये कन्वर्ट हो जाता है हमारा एक्टिव एंजाइम पेप्सिन में। ओके, ये हमारा पेप्सिनोजेन है, ये एच सी एल के कांटेक्ट में आने के बाद चेंज हो गया एक्टिव एंजाइम पेप्सिन में। ओके, दिस इज इम्पोर्टेंट। फिर ये हमारा पेप्सिन जो है क्या करता है, प्रोटीन्स को कन्वर्ट करता है प्रोटियोज और पेप्टोन्स में। Okay, this is the protein with the help of enzyme pepsin converted into proteose and peptones. This is important reaction. Okay, फिर हमने देखा था कि, कि जो हमारा चिप सेल है वो सिक्रीशन करता है प्रोरेनिन का भी। ओके, तो प्रोरेनिन भी एच सी एल के कांटेक्ट में आने के बाद चेंज हो जाता है रेनिन में। दिस इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट। और ये रेनिन एक हमारा प्रोटियोलाइटिक एंजाइम होता है जो कि इन्फेंट्स के गैस्ट्रिक जूस में पाया जाता है, ठीक बात। और ये क्या करता है, ये मिल्क प्रोटीन को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है। और ये मिल्क प्रोटीन हमारा कैसीन होता है। तो कैसीन हमारा मिल्क प्रोटीन है, रेनिन के साथ मिलके किस में चेंज हो गया, पैराकैसीन और वे प्रोटीन में। और ये जो हमारा पैराकैसीन है कैल्शियम के साथ मिलके किस में चेंज हो गया, कैल्शियम पैराकैसीनेट। ओके, और ये कैल्शियम पैराकैसीनेट को फिर पेप्सिन किस में चेंज कर देगा, पेप्टोन्स में। ये ओके, दिस इज इम्पोर्टेंट। ये सारा का सारा रिएक्शन हमारा कहाँ पे हो रहा है, कहाँ पे हो रहा है, ये सारा का सारा रिएक्शन हमारा stomach में हो रहा है। ओके, फिर ये, ये हमारा stomach, stomach में ये रिएक्शंस हुए। ओके, फिर रिएक्शंस के बाद ये फूड हमारा फर्दर पास आउट होके किधर आ जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में। और आगे का digestion कहाँ पे होगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में। सो नेक्स्ट लेक्चर में हम digestion in small intestine study करेंगे, ठीक है। So if you like this video please like this video and share this video in your group and subscribe the channel and press the bell icon so that you can get the notification of new video. Thank you.